हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं आधर्षवांडे, वेलकम तो आधर्षगर्णे दोस्तों हमने प्राचीन थिहास के बारे में पढ़ा था कि प्राचीन थिहास की निर्मार के स्रोथ क्या क्या आउ सकते हैं अधर्षगर्णे था साइतिक श्रोथ और देखा था पुरा ताप्ति श्रोथ तो आज सी स्टार्ट कर रहे हैं हम प्राचीन थिहास के बारे में अच्छे से प्राज़ी इतिहास को दोस्तों तिन भागों में बाटा गया है प्राज़ी इतिहासिक काल यानि प्री हिस्ट्री आज़ी इतिहासिक काल यानि प्रोटो हिस्ट्री और इतिहासिक काल यानि हिस्टोरिकल लेचे यानि 600 पीसी के बाद का समय दोस्तों प्रग्रितियासिक कल प्रग्रितियासिक कल का मतलब ऐसा कल जहाँ पर लीपी नहीं थी लीपी मौजूद नहीं थी लीपी मौजूद नहीं होगी तो दोस्तों लेखन नहीं हो पाएगा तो कि लीपी के द्वारा ही लेखन होता है किस चीज को हम जो लिख रहे हैं जैसे हम हिंदी में कोई चीज लिखे हैं प्राचेन लिखे हैं तो ये प्राचेन जो लिखा गया है ये एक लिपी है उस लिपी को कहते हैं हिंदी के लिपी को देवनागरी लिपी तो दोस्तों ये दिवनागरी लिपी में लिखा गया है तो प्रागतियासी काल में जब लिपी नहीं था जब लिखने की कला ही मौजूद नहीं थी लिखने का वो तरीका ही नहीं था तो लिखा कैसे आता तो जब प्रागतियासी काल यानि प्रिष्टी में लिपी नहीं थी उस समय लेखन भी मौझूद नहीं था जब लीपी और लेखन मौझूद नहीं था तो उस समय कि जानकारी सीमित रही तोंकि उस समय साहेतिक शोत पाए नहीं जाते थे और जो है आपके पुरा तात्रिक शोत भी कम पाए गए या ना ही पाए गए ना कि बड़ाबर पाए गए इसलिए उस समय सीमित जानकारी मुदूर थी दोस्तों अगला है आदितियास यानि प्रोडोष्ट्री इसमें दोस्तों लिपी तो थी लिपी जो थी और लिपी रहने के बाद क्या था लिखा भी गया लिपी थी तो लेखन भी होगा लेकिन जो लिखी गई वो पढ़ा नहीं गया जैसे हरपा काल की जो लेखन साहित लेकिन लिपी रहने के बावजूर जब पढ़ा भी नहीं गया फिर भी हम इसके बारे में जानकारी कैसे प्राप्त करते हैं हडपा के बारे हम इसके बारे में जानकारी हमको वैदिक काल के बारे में कैसे प्राप्त होती है हडपा काल के बारे में तो हमें मिरिद्भांडो के वेदिक काल पढ़ेंगे। उतर documenting के अंधर के अंदरक hammam अची से देखें आरिक याल कॉन थे कहां से आरे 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 तो जोड़ो आ रहे थे अंदरकर उन्होंने अपनी जीवन का प्रदाशन इस प्रकार किया कि परवर्तित समयानी बदलते हुए समय में आगे बड़ते हुए समय में लोग unpon line राजिनितिक, आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक और धार्मिक विश्वासों का पता चल सके कि वो किस प्रकार धार्मिक अपना कारीचार करते थे, सामाजिक कारी करते थे, कैसे वो किष्री करते थे, चीजों को कैसे करते थे उन्होंने ऐसे पनी जिवन का प्रदेशन किया आरे होने तो वो हम पढ़ेंगे वैदी काल के अंतरगर दोस्तो आद इतियास के अंतरगर थी जो है क्रिशी उत्पादन अर्थिवस्था का विकास हुआ था क्रिशी अर्थिवस्था का विकास हुआ था अस्थाइबसियां हम पढ़ेंगे जब तामर पाशार काल आएगा प्रागतियासिकाल के अंतरगर, तीन चरड़ हम उसमें देखें कि प्रागतियासिकाल के अंतरगर, पुरा पाशार काल, मध्य पाशार काल, नम पाशार काल, उसके बाल उसके अंतरे नम पाशार काल के अंत तुमिए जो हम देखेंगे तामरपा जाता तो उसके आदर समय जब पहला था प्रिगतिसी काल उसके में लिपी थी लेकर लेकन भी नहीं था अधितियास में क्या वाल लीपी थी सुल लेकन पढ़ा नहीं, लेकिन दोस्तों अतियासिकी काल में, जाम भूत धर्म की बात करते हैं, मार जरुपा काल की बात करते हैं, उस समयँ हमें साहितिक शोद भी मिलते हैं, यह पढ़ा भी गया है वह साहितिक शोटे तो उसमें जो लेखन थी लिपी थी वह भी मौझूद थी और वह पढ़ी भी करी गया है तो उस्तों महाजन पर काल केंदर कर बुद्ध काल केंदर कर हम पढ़ेंगे यह साही चीजें 600 BC के पाथ बहुत काल धर्म काल यह सारी चीजें हम पढ़ेंगे त्यासी काल के अंदर कर दोस्तों यह था चुकि जो है वाइट बोर्ड आपका छोटा है तो इसमें साही चीजें समाइथ हो नहीं पा रही है और बोलेंगे तो वह अच्छे से समझ मिया था जब तक आपको दिखा हुआ को दिखाया ना जाए तो दोस्तों अगर कोई भी क्यारी को प्लीज कमेंट इंड में कमेंट बार आगे साम स्टार्ट करते हैं प्राइधियासी काल को हम अच्छे से देखेंगे उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे हडपा संस्कृति इससे सेंदुशा बता करते हैं थेंक्य करते हैं तोस्तों